हेलो व्यूवर्स आज मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूं एक थो स्वीट डिश स्वीट डिश ये कौन सा है ये है लड्डू का एक वेरियेशन जिसको कहते हैं गोंद के लड्डू गोंद के लड्डू यूजरी आफ्टर प्रेगनसी देते हैं लेकिन ऐसा मतलब नहीं है कि बस उसी स्टेज में ये लड्डू खाया जाएगा यह वही लोग ही खा सकते हैं यह लड्डू सबको ही खा सकते हैं यह गोंद एक एडिबल गम होता है तो इसको इस्तेमाल करके हम एक लड्डू बनाएंगे और यह जो गोंद है यह एक अच्छा क्रंच देता है ठीक है मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देते हूं मैंने अरां 100 ग्राम्स ऑफ गोंद लिया है और इसको मैं फ्राइ कर लूंगी और यूजुली गोंद के लड्डू में हम आटा यूज करते हैं तो मैं जो गोंद का लड्डू बनाने वाली हूँ इट इस अ मिक्स्चर ओफ मल्टी ग्रेंस इस में थोड़ा सा आटा भी इसमें इसमें इस्तेमाल करूंगी तो चलिए धीरे-धीरे मैं आगे-आगे बताती जाओंगी कि मैं किसको कितना क्वांटिटी में ले रही हूँ और हम क्या क्या कर रहे हैं चलिए देखते हैं तो सबसे पहले आप देख सकते हैं स्क्रीन में मेरा जो कडाई मैंने चड़ाया है उसमें मैंने एक टी स्पून जितना घी लिया है देसी घी और वो अभी गरम हो गई है तो मैं उसमें बैच बाई बैच अपने गोंद को फ् निकाल देना है तो मैं आपको दिखाऊंगी दीरे दीरे स्क्रीन पर कैसे क्या कर रहे हैं देखे अभी आप देख सते हैं घी गरम हो गई है और मैं गोंद को बैच इसमें प्राइ करूँ गी और जैसे ही हम गोंद को डालें देखिए जैसे फ्रायम्स फ्लफी हो जाता है यह गोंद भी वैसे ही फ्लफी हो जा रहे हैं तो जैसे ही सारा ही फ्लफी हो जाए तो हम इसको निकाल लेंगे और जब पूरा सारा बैंच प्राइब हो जाएगा और यह थोड़ा सा कूल हो जाएगा फिर हम इसको जाहे आप हाट से हो या फिर मॉटर पैसल से आप इसको मिक्सर ग्रेंडर यूज ना करें कि फिर यह पूरा एक पाउडर बन जाता है अच्छा नहीं रगता है थोड़ा सा क्रंच लड्डू में मालूम चलना चाहिए इसलिए आधर आप मौटर पैसर यूज करके उसको थोड़ा कोर्सली क्रेश कर लिजे या फिर आप हैंस के इसे बिच्छे जरी जाता है और जैसे ही यह फ्राइ आप हो जाएगा उसी घी में मैं क्या करूँगी मेरे जो ड्राइ फूर्ट से कैश्यू किश्मिय शोप जोलूगी उसे भी मैं प्राइग कर दोगी यह लास्ट पैस में डाल रही होगी और इसे भी हम फ्राइ होने के तो हमारा यह सारा गॉल्ट का बैच जो है ठाई हो गया और इसको अब में निताल देखिए इसा बन जाता है ठीक है तो अब मैं कड़ाई में अपना जितना ड्राइपूस मुझी दालना है थोड़ा कैश्यू थोड़ा किश्मेश और थोड़ा सा आमल्स इसको मैं थोड़ा सा रफ्ली याथी फ्राइ कर दे रहे हूं और इसको भी मैं अच्छे से कोर्सली क्रश्ट लेगे इसे खी में हम रोस्ट करेंगे हमारा मल्टी ग्रेंज मैंने कहां आपको कि मैं इसमें मल्टी ग्रेंज ले रहे हूं मैंने अराउंड यह है 150 ग्रेंज मैं डाल देरे हूं और मैं अराउंड 50 ग्रेंज 100 ग्रेंज 100 ग्रेंज अटा ले रहे हूं तो समय मैं आपको बता सकती हूं इसमें है रागी बाच्रा और इसमें कॉन है जवार, बार्ली, वीट, रेड राइस, ग्रीन ग्रैम, फ्राइड ग्रैम, और आमल्ड, कैश्यू, और ग्राउननर्ड, सब कुछ डाल के ये एक मिक्स है इसको मैंने इस्तमाल किया है गुंद के लड्डू बनाने के लिए और मैंने लिया है इसमें 100 g ऑफ नामल्ड, जो हम रोटी बनाने के लिए आठा यूज करते हैं चक्की का आठा वो लिया है और इसमें मैं एक टी स्पून तो टाले की और एक टी स्पूम जी डाल रहे हो और हम इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे तो देखें जब तक हमारा ये मिक्स्चुर ऑफ फ्लार्स प्राइब हो रहे हैं बिल्किल ज़वाजी मत करेगा लार अगर कच्छा रह गया फिर हमारा लड्डू पूरा बरबाद हो जाएगा इसको तक तक गुनना है जब तक एक हमारा फ्लार कच्छा नहीं है चखने कर गल्डी गरम में चख लिया देख लिया बना है कि नहीं ऐसा गल्डी बिल्कुल भी मख करिएगा तो चले जब तक इस लो में घुन रहा है वीच बीच में चलाती रहूंगे इसको तब तक हम इस जो बोंध हमारा फ्राइ करके रख जो चुछब देख करके कोरिसल या है तुकत की करना है अब भी या घ्क दो दो गोगी आहारा शूब एर देखे मैं चोटा सा मोटर पैसल यूज्ड कर रहे हूं । चोटे सा मोटर पैसल में बैच उक नगर में जाब जाब अबग कर ज़या है आए 49ल आइह तक हमारा, दे व्लार का निच्चर फ्लाइब हो जाएगा हम उसमें वन बाइवन गूंद राइ फूट्स में डालते रहेंगे और मिठास के लिए आप चीनी भी यूज़ कर सकते हैं आप जैगरी यूज़ कर सकते हैं जैगर यूस्स रहे हैं अपने स्वीटनेस के हिसाब से देखें अब भी आप स्वीटनेस पे देख सकते हैं कि हमारा अलमोस्ट यह तयार है और मैंने इसमें 6 टेबल स्पूम्स ऑफ घी डाला है और अब यह अच्छी आरोमा भी आ रही है और यह अब है इसे घी भी छोड़ मालूम चल जाता है कि हमारा फ्लार का मिक्स तयार है अब इस टैंड पे मैं एक छोटा पिंच जितना सॉल्ट इसमें डाल दूगी हर मीठे चीज में थोड़ा नमक डालना बहुत जरूरी है इससे हमारा मीठे का स्वाद और भी बढ़ जाता है इससे बालन्स ने रहता है थोड़ा सा नमक डालना तो बनता ही है वर्स हो गया अब इस स्टेज पर मैं स्विच आफ कर रहे हूं और मैं डाल दूगी इसमें हमारा रश किया हूँआ गॉम्ट ड्राया भूत्स ट्रॉट्स परश किया हूँआ ड्राया ड्राया भूत्स और मैं डाल दूगी इसमें जैगरी All नो सुच अफ करने के बाद की जैगरी डिलां, जैगरी पाउडर डाला है, तो मैं डाल रही है, तो मैं डाल रही है, तो मैं जोंगे, तो 3,4,5,5 तो यहां जैगरी डाल रही है और मैं इसको अच्छी से एक मिक्सटर, क्योंकि मेरा यह जैगरी पाउडर है इसलिए मैंने इसे इस लाज स्टेज पर डाला इगर देखिए इसको मैंने अभी बोल में चांसफर कर दिया है और अभी में वन बाई वन इसका जल्दी-जल्दी लड्टू बना बने इसको ऐसे ग्रीस कर दीजे और फिर हम इसका गरम-गरम में ही करना पड़ेगा नहीं तो फिर यह बाइंड नहीं होगे दिखे बने इसके लड्डू ऐसे ही बाकी भी मैं बना देते हूं दीखिए जब यह वाम है होट से वाम अब उस स्टेज पर ही मैं यह लड्डू बना रहे हूं ऐसे ऐसे गोल-गोल करके आप लड्डू बनाते चाहिए ठंडा हो जाएगा तो फिर अच्छे अच्छे लड्डू नहीं बन पाएंगे से ने लड्डू हम भी मिक्स पखड़ी है और उसे उसको अच्छे आप अच्छा लड्डू का शेप ना मुल जाये दस्लेफी Мेरा आफ्री लड्डू है बन गए सारे लड़ू, गूंद के लड़ू, यह बहुत हेल्दी है, इसमें शुगर भी नहीं है, हमने शुगर के जगह पे इसमें जैगरी सब्स्टिचूट किया है, और इसमें मल्टी ग्रेंज का एक मिक्स है, आटा है, ड्राइ फ्रूट्स है, घी है, यह सब हेल्थ के ल इसलिए बहुत ज्यादा पोर्शन्स में इनको ना खाए, और बचा की रखे इनको विंटर्स में खाने के लिए, विंटर्स में यह वाले लड़ू जरूर खाए, तरह अच्छा शेप ले आ रहे हूं, जो बाकी लड़ू मने बनाए थे, अच्छा शेप ले आती हूं, बस बने हमारे सारे लड़ू, आप स्क्रीम पर देख सकते हैं, हमारे सारे लड़ू, गूंद की लड़ू, जिसमें मल्टी ग्रेंद का मिक्स है, और आटा है, ड्राइ फ्रूट्स, घी, बहुत कुछ अच्छी इंग्रीडियन्स है इसमें, और बहुत ही अच्छा स्वीट है, इसको जरूर विंटर्स में, एक बार तो जरूर बनाएए और जरूर खाएए, थैंक्यू सो मॉच,